जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel general studies tricks में। साथियों, आज हम लोग 3rd और 4th DECEMBER 2023 के daily current affairs का एनालिसिस करेंगे। तो ज़्यादा देर ना करते हुए हम लोग जंप करते हैं अपने पहले क्वेश्चन की ओर। तो पहला क्वेश्चन है साथियों आपके सामने, in which category has been India re-elected to the International Maritime Organization Council for the year 2024-2025 biennium? तो इंडिया को किस कैटेगरी में री इलेक्ट किया गया है इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन काउंसिल में, ठीक है, फॉर द ईयर 2024-2025। इंडिया का जो री इलेक्शन है वो किस कैटेगरी में हुआ है इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन की, आपको ये बताना है, आपसे यही पूछा जा रहा है। आपके ऑप्शन हैं, पहला ऑप्शन है कैटेगरी ए, सेकेंड ऑप्शन है कैटेगरी बी, थर्ड ऑप्शन है कैटेगरी सी और फोर्थ ऑप्शन है कैटेगरी डी। तो इन चारों में से किस कैटेगरी में इंडिया को री इलेक्ट किया गया है इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन काउंसिल की? तो साथियों इसका सही आंसर है कैटेगरी बी में, ठीक है। कैटेगरी बी में इंडिया को 157 वोट्स मिले हैं आउट ऑफ 140, 167। तो ये क्या है, सबसे ज़्यादा हाईएस्ट नंबर ऑफ वोट्स हैं among candidates in category B, ठीक है। तो कैटेगरी बी में जो है इंडिया का री इलेक्शन हुआ है इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन काउंसिल में, ठीक है। ये इलेक्शन कहाँ हुए थे? ये इलेक्शन लंदन, यूनाइटेड किंगडम में हुए थे। लंदन में ही इंटरनेशनल मैरीटाइम हेडक्वार्टर्स का, इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर्स है, ठीक है। Along with India, Australia, Brazil, Canada, France, Germany, Netherlands, Spain and Sweden and United Arab Emirates were elected under category B, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे कैटेगरी देख लेते हैं। तो कैटेगरी ए में जो है वो लार्जेस्ट मेंबर्स हैं जो कि जिनका इंटरेस्ट है प्रोवाइडिंग इंटरनेशनल शिपिंग सर्विसेज, ठीक है। इसमें 10 मेंबर्स हैं, ठीक है। ग्रुप बी में कौन से हैं? With largest interest in international sea borne trade, ठीक है। यहाँ पे देखिए शिपिंग सर्विसेज प्रोवाइड करने वाले 10 सबसे बड़े देश हैं, यहाँ पे सी बॉर्न ट्रेड करने वाले सबसे बड़े, अ, देश हैं, 10 मेंबर हैं, ठीक है, जिनमें इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, कनाडा, ये सब हम लोग ने देखा। और ग्रुप कैटेगरी सी भी है एक, जो कि 20 मेंबर स्टेट्स हैं which have special interest in maritime transport और नेविगेशन, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा ये 3 कैटेगरीज हैं इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन काउंसिल में, जिसमें 3 कैटेगरीज में डिवाइड होती हैं और अलग-अलग कैटेगरीज में जो है कंट्रीज़ का इलेक्शन होता है। और इंडिया री इलेक्ट हुई है किसमें? कैटेगरी बी में, ठीक है। कैटेगरी बी में री इलेक्ट हुई है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। ये नहीं पूछा जाएगा आपसे कि और कौन-कौन सी कंट्रीज है कैटेगरी बी में, बस आपसे यही पूछा जाएगा किस कंट्री, किस कैटेगरी में इंडिया का री इलेक्शन हुआ है। तो आपको याद रखना है कैटेगरी बी में हुआ है। और ये कहाँ पे हुआ है? तो ये लंदन में हुआ है, जहाँ पे इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन का क्या है, हेडक्वार्टर है, ठीक है साथियों, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों आपसे global renewables and energy efficiency pledge से रिलेटेड। तो which G twenty countries did not sign global renewables and energy efficiency pledge? आपको ये बताना है किन जी ट्वेंटी कंट्रीज ने नहीं साइन किया है global renewables and energy efficiency pledge. आपके ऑप्शंस हैं, पहला ऑप्शन है India, China and United States, second option है India, China and Russia, third option है इंडिया, ब्राजील एंड रशिया, और फोर्थ ऑप्शन है इंडिया, ऑस्ट्रेलिया एंड जर्मनी। तो इन चार, इन जो चार ऑप्शंस हैं इनमें से कौन सी वो जी कंट्रीज़ का ग्रुप है, जी ट्वेंटी कंट्रीज़ का ग्रुप है जिन्होंने global renewables and energy efficiency pledge को साइन नहीं किया है, ठीक है। तो साथियों इसका सही ऑप्शन बी है, इंडिया, चाइना और रशिया ने ये जो है global renewables and energy efficiency pledge नहीं साइन किया है और 118 कंट्रीज़ ने इसको साइन किया है। और ये कहाँ पे इंट्रोड्यूस हुई थी या इनॉग्रेट की गई थी? तो ये जो एनुअल यूएन क्लाइमेट समिट हो रहा है यूएई में, दुबई में, वहाँ पे इसको जो है इनॉग्रेट किया गया था, जिसमें एक सौ आठ, अट्ठारह कंट्रीज़, वन हंड्रेड एटीन कंट्रीज़ ने जो है साइन किया है, पर इंडिया, चाइना और रशिया ने इसको साइन नहीं किया है। अब इसमें क्या क्या प्रोविजन है ये देख लेते हैं। This aims to triple and triple the global installed renewable energy capacity to at least eleven thousand gigawatt and to double the global energy efficiency improvement rate at more than four percent by twenty thirty. और क्या है इसका provision? Phase down unabated coal power and an end to financing new coal fire power plants. इसीलिए ये इस मुद्दे पे इंडिया ने जो है इसको साइन नहीं किया था, क्योंकि इंडिया ने बोला था इंडिया अभी डेवलपिंग कंट्री है तो उसको कोल पावर लगेगी, ठीक है। ऐसा नहीं है कि वो अपने नए coal power, coal fired power plants को फाइनेंस नहीं करेगी, इसी के लिए, इसी जो है इसी मुद्दे पे इंडिया ने इसको साइन नहीं किया है, ठीक है। हालाँकि ये जो प्लेज है ये ऑलरेडी मेंशन था जी ट्वेंटी डिक्लेरेशन में, पर इसको साइन करने पे ये बाइंडिंग टाइप का हो जाता, ठीक है, तो इसीलिए इंडिया ने साइन नहीं किया है, ठीक है। हालाँकि इंडिया अपनी जो भी कंजर्वेशन कंजर्वेशन टेक्निक्स हैं या कंजर्वेशन स्कीम्स हैं वो चलाता रहेगा, पर ये नहीं करेगा अभी कि कोल की जो डिपेंडेंसी है वो एकदम से रोक दे या कोल इंडिपेंडेंट हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि अभी डेवलपिंग कंट्री है और ये क्या है कि डेवलप्ड कंट्रीज ऑलरेडी बहुत डेवलप हो चुके हैं तो उन्हें कोल की अब उतनी ज़रूरत नहीं है, पर इंडिया अभी डेवलपिंग कंट्री है जिसके चलते वो ये जो है ये मुद्दा इस पॉइंट पे सहमत नहीं हुआ था, इस पॉइंट पे उसकी जो है कंसेंट नहीं हो पाई थी, इसलिए इंडिया ने इस साइन इस पे global renewable and energy efficiency pledge पे साइन नहीं किया है। ठीक है साथियों, आशा करते हैं चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी और क्यों साइन नहीं किया ये भी समझ में आ गया होगा, ठीक है। और इन दो इस इन लोग की जो global renewables and energy efficiency pledge की ये पर्टिकुलर प्रोविजन है, इनको भी ध्यान दीजिएगा कि जो रिन्यूएबल एनर्जी है उनको इंस्टॉल करना है बाय एटलीस्ट 11,000 गीगावाट, और जो एनर्जी एफिशिएंसी इंप्रूवमेंट रेट है वो बढ़ाकर कर देना है 4% रेट से ज़्यादा कर देना है बाय 2030। ठीक है, ये दोनों डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, 11,000 गीगावाट और रेट क्या होगा 4% by 2030, energy efficiency improvement rate to more than 4% by 2030 और global installed renewable energy at least 11,000 gigawatt. ठीक है, तो ये दोनों प्रोविजंस हैं global energy renewables and energy efficiency pledge से रिलेटेड। ठीक है, और इंडिया, चाइना और रशिया ने इसको साइन नहीं किया है, ध्यान दीजिएगा किसने साइन नहीं किया है, तो इंडिया, चाइना और रशिया ने। ठीक है, बाकी सबने साइन किया है, जी ट्वेंटी कंट्रीज ने बाकी सबने साइन किया है। ठीक है साथियों, आशा करते हैं यहाँ पर आप, यहाँ पे आपको क्लैरिटी हो गई होगी पूरी प्लेज की, उनके प्रोविजंस की और क्यों इंडिया ने साइन नहीं किया है। ठीक है साथियों, चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, what is the expected mission life of XPoSat spacecraft. तो अभी हाल ही में आपने देखा होगा इसरो ने अनाउंस किया है कि एक्सपो सैटेलाइट जो है लॉन्च की जाएगी, तो आपको बताना है उसी का मिशन लाइफ कितनी होगी, एक्सपेक्टेड मिशन लाइफ उसी सैटेलाइट की कितनी होगी, आपको बताना है। आपके ऑप्शंस हैं, पहला ऑप्शन है 1 ईयर, दूसरा ऑप्शन है 3 ईयर्स, तीसरा ऑप्शन है 5 ईयर्स और लास्ट ऑप्शन है 10 ईयर्स। तो एक्सपोसैट की जो एक्सपो सैटेलाइट है वो उसकी, अ, जो है मिशन लाइफ कितनी होगी आपको ये बताना है। इसका सही आंसर है साथियों ऑप्शन सी 5 इयर्स। ठीक है, 5 इयर्स जो है एक्सपो सैटेलाइट मिशन की, अ, अ, जो है मिशन लाइफ होगी, एक्सपेक्टेड मिशन लाइफ होगी। यहाँ पे कुछ चीज़ें देख लेते हैं हम लोग। तो इसरो ने अभी एक अनाउंस किया है कि वो एक्सरे पोलैरि-, पोलैरीमीटर सैटेलाइट जो है लॉन्च करेंगे। ठीक है, एक्सरे पोलैरीमीटर सैटेलाइट, इससे क्या होगा, जो एक्सरेज हैं, जो हमारी कॉस्मिक एक्सरेज हैं वो कहाँ से उत्पन्न हो रही हैं, उनका क्या-क्या इफेक्ट पड़ रहा है, तो ये सारी चीज़ें इस सैटेलाइट में मेजर की जाएँगी। ठीक है, this delve into polarization of intense X-ray sources, जो भी एक्सरे सोर्सेज हैं उनके बारे में पता चलेगा। Novel dimension to X-ray astronomy with a focus on simultaneous studies of temporal, spectral and polarization features, XPoSat is poised to make significant contributions to our understanding of cosmic X-ray sources. ठीक है, तो जो भी एक्सरे सोर्सेज हैं हमारे एस्ट्रोनॉमिकल सेटअप में, उनके बारे में चीज़ें पता चलेंगी इस सैटेलाइट से। ठीक है, इसके बारे में कुछ चीज़ें देख लेते हैं। तो ये जो एक्सपो सैटेलाइट है ये कहाँ जाएगी, ये लो अर्थ ऑर्बिट में जाएगी। ठीक है, लो अर्थ ऑर्बिट में with non sun synchronous orbit of approximately साढ़े छः सौ किलोमीटर एल्टीट्यूड। ठीक है, मान लीजिए ये अर्थ है तो यहाँ से अराउंड साढ़े छः सौ किलोमीटर पे ये तैनात की जाएगी या स्टेशन की जाएगी, और ये नॉन सन सिंक्रोनस ऑर्बिट होगी। ठीक है, एक ऑर्बिट होती है वो सन के सिंक्रोनस होती है, जैसे जैसे सन घूमता है वैसे वैसे घूमती है, और एक नॉन सन सिंक्रोनस ऑर्बिट होती है जो कि, अ, सन के मूवमेंट से उसका कोई लेना देना नहीं होता है, तो वो उसी ऑर्बिट पे रहेगी एक्सपो सैटेलाइट। ठीक है, और साढ़े छः सौ किलोमीटर एल्टीट्यूड पे रहेगी।
ठीक है, इसकी मिशन लाइफ कितनी होगी? अप्रॉक्सीमेटली फाइव ईयर्स होगी, ठीक है, अप्रॉक्सीमेटली फाइव ईयर्स होगी, ठीक है। इसमें दो साइंटिफिक पेलोड्स भी होंगे, ठीक है, जो कि कॉम्प्रिहेंसिव स्टडीज़ करेंगे एक्सरे के बारे में, ठीक है। तो यहाँ में हम, यहाँ पे हम लोग ने एक्सरे पोलरीमीटर सैटेलाइट के बारे में सारी चीज़ें देख ली, ठीक है। 650 किलोमीटर एल्टीट्यूड पे रहेगी और लो अर्थ ऑर्बिट में रहेगी, नॉन सिंक्रोनस ऑर्बिट में ये घूमेगी, ठीक है साथियों। और इसकी जो मिशन लाइफ है वो एक्सपेक्टेड फाइव ईयर्स है, ठीक है साथियों। आशा करते हैं चीज़ें यहाँ पे क्लियर हुई होंगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों आपके सामने, थीम बेस्ड क्वेश्चन है, तो आपको बताना है what is the theme of national pollution control day 2023, ठीक है। नेशनल पोल्यूशन कंट्रोल डे 2023 की थीम क्या है आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन हैं clean air for all first option है, सेकंड ऑप्शन है sustainable development for a clean and healthy planet, ये सेकंड ऑप्शन था आपका। थर्ड ऑप्शन है green initiatives for pollution control, और लास्ट ऑप्शन है pollution prevention for a better tomorrow, ठीक है, pollution prevention for a better tomorrow ये आपका लास्ट ऑप्शन था, ठीक है। तो इसमें सही आंसर है साथियों option B, sustainable development for a clean and healthy planet. इस बार की थीम है नेशनल पोल्यूशन कंट्रोल डे की, ठीक है। ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? ये सेकेंड ऑफ DECEMBER को सेलिब्रेट किया जाता है। इस दिन क्या हुआ था? इस दिन जो मिथाइल आइसोसाइनेट है, मिथाइल आइसोसाइनेट ये रिलीज़ हो गया था गलती से, जो कि इंडस्ट्रियल डिजास्टर साबित हुआ था भोपाल में, जिसको जिसको हम लोग भोपाल गैस ट्रेजेडी के नाम से जानते हैं। किसका लीकेज हुआ था? मिथाइल आइसोसाइनेट का, ठीक है। इसके, इसी के बारे, इसी से, इसी के, इसी से क्यों लेते हुए, इसी दिन से क्यों लेते हुए नेशनल पोल्यूशन कंट्रोल डे जो है सेलिब्रेट किया जाता है। और इस बार की थीम क्या है? Sustainable development for clean and healthy planet, ठीक है। Sustainable development for clean and healthy planet, ठीक है। पोल्यूशन नहीं होगा, पोल्यूशन कंट्रोल होगा, तभी तो जो प्लैनेट है हमारा क्लीन और हेल्दी होगा ना, ऐसे याद कर सकते हैं आप, ठीक है। तो जो पोल्यूशन कम होगा, पोल्यूशन कंट्रोल में होगा, तभी जो प्लैनेट है हमारा वो क्लीन हेल्दी होगा और सस्टेनेबल डेवलपमेंट भी होगा, ठीक है साथियों। आशा करते हैं चीज़ें क्लियर हुई होंगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों आपके सामने, CM Pushkar Dhami releases book highlighting PM Modi's role in transforming disaster management, what is the name of book? तो उत्तराखंड के सीएम पुष्कर धामी साहब ने एक बुक रिलीज की है जिसमें पीएम मोदी का रोल है ट्रांसफॉर्मिंग डिजास्टर मैनेजमेंट में। तो आपको बताना है उस बुक का क्या नाम है। आपके ऑप्शंस हैं, पहला ऑप्शन है साथियों आपके लिए ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया, सेकेंड ऑप्शन है शाइनिंग इंडिया, थर्ड ऑप्शन है रेजिलिएंट इंडिया और फोर्थ ऑप्शन है रिसर्जेंट इंडिया। इन चारों में से वो कौन सी बुक है जिसमें प्रधानमंत्री मोदी साहब का जो रोल है इन ट्रांसफॉर्मिंग डिजास्टर मैनेजमेंट उसके बारे में बखान किया गया है, ठीक है, और जिसको अभी पुष्कर धामी साहब ने रिलीज भी किया है, ठीक है। तो इसका सही आंसर है साथियों रेजिलिएंट इंडिया, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, रेजिलिएंट इंडिया, ठीक है। इसमें दो चीज़, तीन चार चीज़ें इंपॉर्टेंट है, हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले रेजिलिएंट इंडिया को रिलीज किसने किया है? तो पीएम पुष्कर धामी साहब ने, सीएम पुष्कर धामी जी ने ये रिलीज़ किया है, ठीक है। ये कहाँ के सीएम है? तो ये उत्तराखंड के सीएम है, ठीक है। इसमें किसका रोल है? तो पीएम मोदी साहब का रोल है। किस चीज़ में रोल है? ट्रांसफॉर्मिंग डिजास्टर मैनेजमेंट में रोल है, ठीक है, डिजास्टर मैनेजमेंट में रोल है। और बुक का क्या नाम है? बुक का नाम है resilient India, how Modi transform India disaster management paradigm, ठीक है। तो ये तीन चार चीज़ें आपको ध्यान रखना है रेजिलिएंट इंडिया से रिलेटेड, ठीक है। पुष्कर धामी ने रिलीज़ किया है, ठीक है। किसका रोल है इसमें? पीएम मोदी साहब का रोल है इसमें। किस किस फील्ड से रिलेटेड है? तो डिजास्टर मैनेजमेंट से रिलेटेड है। और नाम तो आपको पता ही चल गया, रेजिलिएंट इंडिया, ठीक है साथियों। ये तीन चार डायमेंशन है, इस बारे में बहुत ज़्यादा महीनता से ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, which of the following country registered 95% decline in FDI flows in India? ठीक है, ये याद ये थोड़ा मिस हो गया हमसे, ठीक है। इंडिया में इंडिया में किस कंट्री ने जो है 95% डिक्लाइन विटनेस किया है इन एफडीआई फ्लोज, आपको ये बताना है। आपके ऑप्शंस हैं, पहला ऑप्शन है सिप्रस, सेकंड ऑप्शन है टर्की, थर्ड ऑप्शन है मार्शल आइलैंड्स और फोर्थ ऑप्शन है फीजी। तो इन चारों में से किसने रजिस्टर किया है या डिक्लाइन किया है एफडीआई इनफ्लोज बाय 95%? तो इसका सही आंसर है साथियों सिप्रस, ठीक है। सिप्रस जो है, सिप्रस और केमन आइलैंड ने जो है विटनेस किया है decrease in FDI flows to India, ठीक है। देखिए यहाँ पे केमन आइलैंड्स में अराउंड 75% डिक्रीज किया है और सिप्रस में अराउंड 95% डिक्लाइन किया है एफडीआई इनफ्लोज का, ठीक है, एफडीआई इनफ्लोज का इंडिया में, ठीक है। तो ये दो इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। केमन आइलैंड में 75% तक डिक्लाइन किया है एफडीआई इनफ्लोज और सिप्रस में अराउंड 95%, ठीक है। आपको एब्सोल्यूट एक बार देख लीजिएगा, एब्सोल्यूट भी अराउंड 35 मिलियन डॉलर्स और ये 582 मिलियन डॉलर्स, ठीक है। तो आप ध्यान दीजिएगा कि जो है 95% सिप्रस का है डिक्लाइन रेट और केमन आइलैंड्स का है 75%, ठीक है। Decline in FDI flows from Cayman Island and Cyprus to India, ठीक है। और ये कॉन्ट्रैक्ट कितना किए हैं? 75% और 95% रिस्पेक्टिवली। 75% केमन आइलैंड्स और 95% सिप्रस, ठीक है। एक बार पढ़ लीजिएगा, समझ में आ जाएगा। वैसे तो क्वेश्चन नहीं फॉर्म होना चाहिए, फिर भी अगर फॉर्म होता है तो हम लोग पूरी तैयारी के साथ जा रहे हैं, ठीक है साथियों। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, who has recently earned the title of Grand Master at 4L Llobregat Open in Spain? ठीक है, 4L Llobregat Spain में, 4L Llobregat open जो स्पेन में हुआ था उसमें किसने ग्रैंड मास्टर का टाइटल जीता है, आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन हैं, पहला ऑप्शन है कविता नाथन, सेकंड ऑप्शन है तामेर तारीक, थर्ड ऑप्शन है हरिका ड्रोनावली और फोर्थ ऑप्शन है वैशाली रमेश बाबू। तो आपको तो ये पता ही होगा कि ये जो है जीता है या अर्न किया है ये ग्रैंड मास्टर का टाइटल वैशाली रमेश बाबू जी ने, जो कि सिस्टर हैं किसकी? आर प्रगनंदा की। आप जानते हैं वो भी एक ग्रैंड मास्टर है, second second youngest grand master बने हैं आर प्रगनंदा, ठीक है। उन्हीं की ये सिस्टर हैं वैशाली रमेश बाबू, इनको भी जो है ग्रैंड मास्टर का टाइटल मिला है कहाँ पे? Four L Llobregat open in Spain में, ठीक है। And this achievement makes her only third women from India to become grand master, ठीक है, following the footsteps of Koneru Humpy and Harika Dronavalli, ठीक है। तो और सिर्फ दो ही विमेन है इंडिया में, फीमेल है इंडिया में, चेस प्लेयर्स हैं जिनको ग्रैंड मास्टर का टाइटल मिला है। कौन कौन है वो? कोनेरू हम्पी और हरिका द्रोणावली। इसके बाद तीसरी कौन बनी है? तो तीसरी वैशाली रमेश बाबू बनी है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, वैशाली रमेश बाबू बनी है जो है third female grand master in India. इससे पहले कौन कौन थी? इससे पहले कोनेरू हम्पी और हरिका द्रोणवल्ली, ठीक है साथियों। आशा करते हैं चीज़ें समझ में आई होंगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों आपके लिए, what is the total value of FDI proposals that India has received from its border sharing nations since April 2020? तो अप्रैल 2020 से एफडीआई प्रपोजल कितने आए हैं इंडिया की बॉर्डरिंग कंट्रीज से, ठीक है। इंडिया के जो नेबर्स हैं, बॉर्डरिंग नेबर्स हैं, उनसे कितना एफडीआई प्रपोजल्स आया है, कितना क्वांटम एफडीआई प्रपोजल्स आया है, आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन हैं साथियों, पहला ऑप्शन है 10 लाख करोड़, सेकेंड ऑप्शन है 1 लाख करोड़, थर्ड ऑप्शन है 1 करोड़ और फोर्थ ऑप्शन है 50,000 करोड़। तो इन चारों में से कितना एफडीआई प्रपोज किया गया है बॉर्डर शेयरिंग कंट्री से इंडिया की, कब से? अप्रैल 2020 से, ठीक है। तो अभी ये हाल ही में ये न्यूज़ आई थी कि एफडीआई जो है इंडिया की जो बॉर्डरिंग कंट्रीज़ है वो इतने क्वांटम की एफडीआई प्रपोजल सबमिट कर चुकी है और जिसमें 50% तक क्लियरेंस भी मिल चुकी है, ठीक है। तो आपको ये बताना है कितना क्वांटम जो है एफडीआई इनफ्लो हुआ है या एफडीआई के लिए प्रपोज किया गया है इंडिया की बॉर्डरिंग कंट्रीज से, ठीक है, जो नेबरिंग कंट्रीज हैं, बॉर्डर नेबरिंग कंट्रीज हैं उनसे, ठीक है। तो साथियों इसका सही आंसर है 1 लाख करोड़, 1 लाख करोड़, ठीक है। यहाँ पे कुछ चीज़ें देख लेते हैं इनके बारे में। तो एफडीआई लैंडस्केप में ये बात आई है कि 1 lakh crore proposals from India's border neighbours, ठीक है, 50% इसमें क्लियर्ड हो चुका है, ठीक है। सबसे ज़्यादा चाइना है जिन्होंने 2.5 बिलियन डॉलर्स की एफडीआई इक्विटी इन्वेस्टमेंट कर रखी है। फिर अदर नेशंस भी हैं जैसे 0.08 million from Bangladesh, 4.5 million dollar from Nepal, 9 million dollar from Myanmar and 2.5 million from Afghanistan, ठीक है। तो ये अब आपको पता ही है सबसे बड़ा नेबर हमारा जो है वो चाइना है, मतलब सबसे ज़्यादा इकोनॉमिकली स्ट्रांग जो है वो चाइना ही है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा जो इन्वेस्टमेंट करेगा वो वही करेगा, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा 2.5 बिलियन डॉलर जो एफडीआई इक्विटी आई है वो चाइना से आई है, ठीक है। उसके बाद बांग्लादेश है, फिर नेपाल भी है, नेपाल से ज़्यादा आई है, बांग्लादेश से ज़्यादा आई है नेपाल में, ठीक है। नेपाल सबसे एकदम क्लोज कंट्री है तो वहाँ से 4.5 मिलियन डॉलर्स आए हैं।
एफडीआई के रूप में, और बांग्लादेश से point eight, point zero eight million आए हैं, नाइन मिलियन आए हैं म्यांमार से, ठीक है, नाइन मिलियन जो है म्यांमार से भी आए हैं, और two point five seven million कहाँ से आए हैं, अफगानिस्तान से भी आए हैं, अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी से, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो ध्यान रखना एक लाख करोड़ तक का प्रपोजल आया है जिसमें फिफ्टी परसेंट क्लियरेंस मिल चुकी है, ठीक है। ये अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी में एक रूल आया था कि जो भी नेबरिंग कंट्रीज है इंडिया की, ये इंडिया है ना, ये इंडिया की कंट्रीज है, मान लीजिए ये इंडिया का ये मान लीजिए ऐसा थोड़ा सा रफ मैप है, तो जो इंडिया की बॉर्डरिंग कंट्रीज है, जैसे यहाँ से अफगानिस्तान हो गई, ये पूरी चाइना हो गई, फिर ये बांग्लादेश हो गई, इधर नेपाल हो गई, इधर श्रीलंका कोई मान लिया गया है, ठीक है, और फिर इधर म्यांमार था। तो इनसे जो भी एफ डी आई प्रपोजल्स आएंगे उनको पहले जो है अप्रूव नहीं किया जाएगा, डायरेक्टली अप्रूवल नहीं मिलेगा, पहले वो सरकार उसको रिव्यू करेगी कि उनके पीछे का मकसद क्या है, उसके बाद से ये अप्रूवल मिलेगा। तो इसमें से पचास परसेंट जो है क्लियरेंस मिल गया है इन एक लाख करोड़ के प्रपोजल्स को इंडिया की नेबरिंग कंट्रीज से, ठीक है। और ये अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी से ये जो है फिगर है, ठीक है साथियों। तो ध्यान देगा, ध्यान दीजिएगा चाइना ने कितना कंट्रीब्यूट किया है, तो चाइना ने अराउंड two point five million contribute किया है एफ डी आई प्रपोजल्स में, ठीक है साथियों। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों आपके लिए, who recently became first women director general of Indian Council of Forestry Research and Education. तो वो कौन सी पहली विमेन डायरेक्टर जनरल बनी है Indian Council of Forestry Research and Education की, आपको ये बताना है। आपके ऑप्शंस आपके सामने हैं। पहला ऑप्शन है प्रिया शर्मा, सेकंड ऑप्शन है कंचन देवी, थर्ड ऑप्शन है अरुणिमा सिंह और फोर्थ ऑप्शन है रविका वर्मा। तो इन चारों में से कौन वो पहली विमेन है जिनको डायरेक्टर जनरल का पद मिला है Indian Council of Forestry Research and Education में, ठीक है। तो आपको याद रखना है ये जो है ये कंचन देवी जी हैं जिनको फर्स्ट वुमेन डायरेक्टर के पद पे अपॉइंट किया गया है Indian Council of Forestry Research and Education में, ठीक है। याद रखिएगा वुमेन डायरेक्टर जनरल कौन बनी है Indian Council of Forestry Research and Education की, तो कंचन देवी बनी है, ठीक है। तो इसको कैसे याद रखेंगे, फॉरेस्ट जो है वो कांच का है, ठीक है, फॉरेस्ट जो है वो कांच का है, ठीक है, फॉरेस्ट कांच का है तो कांच से याद रखिएगा कंचन, ठीक है, इनके नाम में कांच है, सी कांच जानते हैं ना, ग्लास, शीशा, के ए एन सी एच, ठीक है, कांच है, ठीक है, तो कांच का फॉरेस्ट, बस ऐसे याद रखिएगा कांच का फॉरेस्ट। तो फॉरेस्ट से क्या याद रखेंगे, Indian Council of Forestry Research and Education. और कांच से क्या याद रखेंगे, कंचन देवी क्या बनी है ये, विमेन डायरेक्टर जनरल। ये भी ध्यान रखिएगा कि किस पद पर अपॉइंट हुई है, तो डायरेक्टर जनरल के पद पर ये अपॉइंट हुई है, ठीक है, डायरेक्टर जनरल के पद पर ये अपॉइंट हुई है, ठीक है साथियों। आशा करते हैं आपको ये करंट अफेयर की ट्रिक समझ में आई होगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, What is the total annual groundwater recharge reported in National Compilation on Dynamic Groundwater Resources of India? तो आपको ये बताना है total annual ground water recharge कितना रिपोर्ट किया गया है as per national compilation on dynamic ground water resources of India. ठीक है, तो ग्राउंड वाटर रिचार्ज कितना है आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन हैं, पहला ऑप्शन है 400 billion cubic metre, second option है 437.6 billion cubic metre, third option है 449.08 बिलियन क्यूबिक मीटर और लास्ट ऑप्शन है 489.08 बिलियन क्यूबिक मीटर। तो इन चारों में से जो सही ऑप्शन है साथियों वो है सी ऑप्शन 449.08 बिलियन क्यूबिक मीटर। ठीक है, अभी हाल ही में यूनियन मिनिस्टर गजेंद्र सिंह शेखावत साहब ने, जो कि मिनिस्टर हैं जल शक्ति डिपार्टमेंट मिनिस्ट्री के, उन्होंने रिलीज़ किया था national compilation on dynamic ground water resources of India. ठीक है, इसमें पूरा डेटा था कि ग्राउंड वाटर रिसोर्सेज इंडिया की कितनी है या ग्राउंड वाटर इंडिया का कितना बीसीएम है। तो याद रखना है आपको कि 449 बीसीएम है, लास्ट ईयर ये था 437.6 बीसीएम, ठीक है, बिलियन क्यूबिक मीटर। तो ये भी याद रखना है, 449 इस बार है, पिछली बार कितना था 437 था। बढ़ोतरी कितनी की हुई है, 11.48 की बढ़ोतरी हुई है। और सबसे ज़्यादा इंक्रीज कहाँ देखा गया है, तो वैट में देखा गया है या वॉट में देखा गया है। ठीक है, वॉट में देखा गया है। ठीक है, डब्ल्यू से याद रखेंगे वेस्ट बंगाल, ए से याद रखेंगे असम और टी से याद रखेंगे तेलंगाना। सबसे ज़्यादा इंक्रीज जो है ग्राउंड वाटर रिसोर्सेज में वो वेस्ट बंगाल में नोटिस किया गया है, उसके बाद असम में, फिर तेलंगाना में। ठीक है, फिर से एक बार यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन के डायमेंशन है देख लेते हैं। सबसे पहले तो याद याद रखना है कि जो ग्राउंड वाटर रिसोर्सेज है वो कितनी है अभी हाँ, प्रेजेंट में, तो 449 बिलियन क्यूबिक मीटर है। ठीक है, ये याद रखना है। उसके बाद ये याद रखना है कि पिछले साल कितनी थी, लास्ट ईयर कितनी थी 2022 में, तो 437.6 बिलियन क्यूबिक मीटर थी। ठीक है, बढ़ोतरी कितनी की हुई है, इंक्रीज कितने का हुआ है, 11.48 बीसीएम का ये इंक्रीज हुई है। ठीक है, आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि इस साल की कितनी है, जैसा कि इस क्वेश्चन में पूछा गया था। पूछ सकते हैं कि लास्ट ईयर कितनी थी, तो 437.6 B C M, point eight B C M थी। ठीक है, और ये भी पूछ सकते हैं कितना इंक्रीज हुआ है ग्राउंड वाटर रिसोर्सेज रिचार्ज में, तो आपको याद रखना है 11.48 बीसीएम जो है बिलियन क्यूबिक मीटर वो ग्राउंड वाटर रिचार्ज हुआ है। ठीक है, और ये भी याद रखना है मेजर इंक्रीज कहाँ कहाँ देखा गया है, तो मेजर इंक्रीज वाटर का, देखिए वाटर से वाटर बन गया, वाटर का मेजर इंक्रीज ग्राउंड वाटर का जो डब्ल्यू ए टी ई आर है ना, तो इसके शुरुआत में ही जो है डब्ल्यू ए टी वहीं पे ये इंक्रीज देखा गया है, वेस्ट बंगाल, असम, तेलंगाना। ठीक है, देखिए यहाँ पे आपको ट्रिक से भी याद हो गया कि कहाँ कहाँ पे ज़्यादा इंक्रीज देखा गया है। तो वाटर यहाँ पे ग्राउंड वाटर है ना, तो डब्ल्यू ए टी याद रखिएगा, शुरुआत के डब्ल्यू ए टी वहीं पे क्या है सबसे ज़्यादा ग्राउंड वाटर रिचार्ज इंक्रीज देखा गया है वेस्ट बंगाल में। डब्ल्यू से वेस्ट बंगाल, ए से असम और टी से तेलंगाना। ठीक है साथियों, आशा करते हैं आपको ये ट्रिक समझ में आई होगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, ये हम लोग ने कल भी देखा था, आज हम लोग कुछ और तरीके से देख रहे हैं इसी क्वेश्चन को। What is the approved amount for recovery and reconstruction plan for Joshimath in Uttarakhand? तो आपको बताना है जोशी मठ के लिए, जो कि उत्तराखंड में है, रिकवरी एंड रिकंस्ट्रक्शन अमाउंट कितना अप्रूव किया गया है, ठीक है। जोशी मठ के लिए रिकवरी और रिकंस्ट्रक्शन प्लान कितना अप्रूव किया गया है आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है 1500 करोड़, सेकेंड ऑप्शन है 2000 करोड़, थर्ड ऑप्शन है 1000 करोड़ और फोर्थ ऑप्शन है 1658 करोड़, ठीक है। तो इसका सही आंसर है साथियों last option six sixteen hundred fifty eight crore जो है recovery and reconstruction plan approve किया गया है जोशीमठ उत्तराखंड के लिए, ठीक है। और ये अप्रूव करने वाली जो भी कमेटी थी उसके जो सेंटर, उसके जो हेड थे वो अमित शाह जी थे, ठीक है। जो हमारे होम अफेयर्स मिनिस्टर साहब हैं अमित शाह जी, वो इस कमेटी को हेड कर रहे थे जिन्होंने अप्रूव किया है 1658 करोड़ फॉर जोशीमठ इन उत्तराखंड, ठीक है। तो यहाँ पे जोशीमठ के लिए क्यों दिया गया है, क्योंकि 2022 में क्या हुआ था, यहाँ पे लैंड सब्सिडेंस हो गया था, लैंडस्लाइड हो गई थी, जिसके कारण कई ज़्यादा तबाही मच गई थी और काफ़ी जो है नुकसान हुआ था, डैमेज हुआ था। तो उसकी भरपाई के लिए, उसको रिक्यूपरेट करने के लिए 1658 करोड़ का जो है रिकवरी एंड रिकंस्ट्रक्शन प्लान जो है अप्रूव किया गया है। किसके लिए? जोशी मठ के लिए। ध्यान दीजिएगा जोशी मठ के लिए, ठीक है, जोशी मठ के लिए। तो कैसे याद रखेंगे, रिकवरी एंड रिकंस्ट्रक्शन कब होगा? जब आपके अंदर जोश होगा। जब जोश होगा तभी रिकवरी हो पाएगी, ठीक है, जब जोश होगा तभी रिकवरी हो पाएगी, ठीक है। जोश से याद रखिएगा, जोशी मठ की रिकवरी और रिकंस्ट्रक्शन प्लान की बात हो रही है। और कितना दिया जाएगा साथियों, तो 1658 करोड़ जो है दिया जाएगा। इस कमेटी को हेड कर रहे थे अमित शाह जी, ठीक है, अमित शाह साहब इसको हेड कर रहे थे, ठीक है। यहाँ पे देखिए हम लोग ने सारे डायमेंशंस कवर कर लिए। Joshimath recovery and reconstruction plan, committee कौन हेड कर रहा था? अमित शाह साहब। और क्या क्वांटम है? 1658 करोड़, ठीक है साथियों, आशा करते हैं चीज़ें समझ में आई होंगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, how many Indians are featured on 2023 power 100 list by Art Review? तो आर्ट रिव्यू की एक लिस्ट आती है पावर 100, उसमें कितने इंडियंस को इंक्लूड किया गया है 2023 में, आपको ये बताना है, ठीक है। इजी सा क्वेश्चन है, डायरेक्ट सा क्वेश्चन है, ज़्यादा इसमें कुछ दिमाग नहीं लगाना है आपको, बस आपको क्वेश्चन आना चाहिए, ठीक है। तो आपके लिए इस क्वेश्चन के लिए आपका पहला ऑप्शन है दो इंडियंस को इंक्लूड किया गया है, सेकेंड ऑप्शन है तीन इंडियंस को इंक्लूड किया गया है, थर्ड ऑप्शन है फोर इंडियंस को इंक्लूड किया गया है और लास्ट ऑप्शन है आपका फाइव इंडियंस को इंक्लूड किया गया है पावर हंड्रेड लिस्ट में, ठीक है। तो इसका सही आंसर है साथियों फाइव इंडियंस को इंक्लूड किया गया है, ठीक है। पावर जो पावर हंड्रेड लिस्ट है बाय आर्ट रिव्यू, उसमें फाइव इंडियंस को इंक्लूड किया गया है। देख लेते हैं कौन कौन है।
तो five Indians including Bose Krishnamachari, an Indian painter and artist curator hailing from Kerala are featured on Power hundred, the annual ranking of most influential people in art published by Art Review, a London based magazine. तो ये लंदन बेस्ड मैगजीन है आर्ट रिव्यू, वो निकालती है पावर हंड्रेड, जिसके अंतर्गत पाँच इंडियंस को इंक्लूड किया गया है। वो पाँच इंडियंस कौन कौन से हैं? तो बोस कृष्णमचारी हैं, ठीक है, जो कि थर्टी एथ लिस्ट पे हैं, ये आर्टिस्ट और पेंटर हैं, ठीक है। इसके बाद है प्रतीक राजा, फिर प्रियंका राजा, ठीक है। इसके बाद है दयानिता सिंह जो कि फोटोग्राफर हैं, और नताशा जीनवाला जो कि इंडिपेंडेंट क्यूरेटर राइटर है, ठीक है। तो इन पाँच लोगों को कौन कौन? बोस कृष्णमचारी, प्रतीक राजा, प्रियंका राजा, दयानिता सिंह और नताशा जिनवाला को पावर हंड्रेड में इंक्लूड किया गया है, ठीक है। तो पाँच इंडियंस को इंक्लूड किया गया है किसमें? पावर हंड्रेड में, ठीक है। तो इसको कैसे याद रखेंगे? पावर में देखिए पाँच लेटर है ना, P O W E R, ठीक है। तो इतने ही इंडियंस को इंक्लूड किया गया है, ठीक है, इतने ही इंडियंस को इंक्लूड किया गया है। आप ऐसे दिमाग मतलब थोड़ा सा ट्रिक लगा के याद कर सकते हैं। वैसे तो आप एक दो बार अच्छे से पढ़ेंगे, फिर रिवाइज करेंगे, फिर री रिवाइज करेंगे तो आपको याद हो ही जाएगा। पर इन केस वहाँ पे अगर किसी तरीके का आपको एग्जाम हॉल में किसी भी तरीके की कोई कन्फ्यूजन होती है तो छोटी मोटी ट्रिक से हम लोग अपनी जो है एक्यूरेसी बढ़ा सकते हैं, इसीलिए ये आपको tricks दी जाती है, ठीक है। Tricks जो है आपको last as a last resort use करनी है, ठीक है। पहले तो आपको अपनी मेमोरी पावर ही यूज़ करना है और अपने रिविजन पे ही सबसे ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है साथियों। तो याद रखिएगा पावर हंड्रेड में कितने इंडियंस हैं, तो फाइव इंडियंस है। कैसे याद रखेंगे? पावर में पाँच लेटर हैं, P O W E R, ठीक है। पावर में पाँच लेटर हैं तो पाँच इंडियंस भी इंक्लूड किए गए हैं पावर हंड्रेड लिस्ट में। किसकी लिस्ट है ये? आर्ट रिव्यू की लिस्ट है, जो सबसे ज़्यादा hundred most influential people in art होते हैं उनकी ये लिस्ट होती है। ये लंदन बेस्ड मैगजीन है, ठीक है। इनका नाम तो नहीं पूछा जाना चाहिए जो भी इंक्लूड किए गए हैं, पर फिर भी आप एक बार देख लीजिएगा जल्दी से। बोस कृष्णमच बोस कृष्णमाचारी, प्रतीक राजा, प्रियंका राजा, दयानिता सिंह और नताशा जिनवाला, ठीक है साथियों। आशा करते हैं चीज़ें क्लियर हुई होंगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, what is the hump route referred to in the context of museum, ठीक है। तो म्यूजियम के कॉन्टेक्स्ट में हम रूट क्या है, हम्प रूट क्या है, आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है trekking route in the Himalayas, second option है ancient trade route, third option है treacherous air route from Assam to Yunnan during World War two, और लास्ट ऑप्शन है a railway route connecting India and China. तो हम्प रूट किससे रिलेटेड है आपको ये बताना है। तो साथियों इसका सही ऑप्शन है option C, a treacherous air route from Assam to Yunnan during World War two. अभी आपने देखा होगा कि अरुणाचल प्रदेश के पासीघाट में जो है Hump World War Two museum inaugurate किया गया है। कौन कौन किया है? अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर साहब पेमा खांडू और यूनाइटेड स्टेट्स के एम्बेसडर एरिक गारसेटी ने, ठीक है, ये याद रखिएगा, एरिक गारसेटी ने ये इस जो म्यूजियम है Hump World War Two museum है उसका इनॉग्रेशन किया है। कहाँ पे? तो ये कहाँ किया गया है? ये अरुणाचल प्रदेश पासीघाट में किया गया है, ठीक है, Pasighat East Siang district of Arunachal Pradesh, ठीक है। And this is second of its kind museum in Asia, ठीक है। तो हम्प म्यूजियम क्या है? तो हम्प म्यूजियम एक ट्रेचरस एयर रूट है फ्रॉम असम टू यूनान, ठीक है। तो around 650 aircraft crashed during 1942 to 45 on missions over this territory, ठीक है। तो हम्प रूट इसीलिए है कि ये बहुत ही ट्रेचरस रूट था असम से यूनान मतलब चाइना तक, इंडिया से चाइना तक, और जिसमें साढ़े छः सौ एयरक्राफ्ट जो है क्रैश हो चुके थे, ठीक है। और ये जो म्यूजियम है ये second of its kind museum है। आपको बताना है पहला म्यूजियम कहाँ खुला था हम्प म्यूजियम एशिया का, आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। तो याद रखिएगा यहाँ पे हम्प रूट किससे रिलेटेड है, तो वर्ल्ड वॉर टू के ट्रेचरस रूट से रिलेटेड है, ठीक है, वर्ल्ड वॉर टू के ट्रेचरस रूट से रिलेटेड है। और याद रखना है कि इनको इस जो म्यूजियम है Hump World War Two museum, वो किसने इनॉग्रेट किया था, तो पेमा खांडू जो है अरुणाचल प्रदेश के सीएम साहब और यूएसए के एम्बेसडर एरिक गारसेटी साहब ने, ठीक है, एरिक गारसेटी साहब ने, ठीक है, एरिक गारसेटी देखिए यहाँ लिखा है, ठीक है, थोड़ा सा इरेज कर देते ताकि आप याद रखें, ठीक है। एरिक गारसेटी का नाम जरूर याद रखिएगा, डेफिनेटली अगर क्वेश्चन पूछा जाना है तो इससे पूछा जा सकता है, ठीक है। या तो ये पूछा जाएगा कि आ, हम म्यूजियम कहाँ खुला है, हम वर्ल्ड वॉर टू म्यूजियम, तो आपको पता है वो अरुणाचल प्रदेश में खुला खोला गया है। नहीं याद रहेगा तो याद रखिएगा अरुण, अरुण के हम्प निकला हुआ है, ठीक है, अरुण के जो है कूल्हा निकला हुआ है, ऐसे याद रखेंगे, ठीक है। तो हम कहाँ हैं, हम अरुण के हैं, तो अरुण से याद रखिएगा अरुणाचल प्रदेश। और इसको किसने इनॉग्रेट किया था, तो एरिक गारसेटी ने इसको इनॉग्रेट किया था। और ये सेकेंड म्यूजियम है एशिया का इस तरीके का, ठीक है। आपको बताना है कमेंट सेक्शन में पहला म्यूजियम कहाँ पे इस तरीके का खोला गया था एशिया में, ठीक है साथियों। आशा करते हैं चीज़ें समझ में आई होंगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, who was the first ISRO scientist to receive Chevalier de Legion d'Honneur award. तो हम लोग ने कल देखा था कि Chevalier de Legion d'Honneur award किसको मिला था, तो हमने आपको बताया था लीजियन डे ऑनर एल से शुरू है, तो ललित अंबिका वी आर को ये अवार्ड मिला था, जो कि ह्यूमन स्पेस फ्लाइट सेंटर की डायरेक्टर थी, ठीक है। ललिता काम्बी को हम लोग ने कल देखा था ये वाली न्यूज़ कि इनको मिला है, लेकिन आपको बताना है कि पहले ऐसे इसरो साइंटिस्ट कौन थे जिनको ये अवार्ड ऑलरेडी मिल चुका है। ये ललिता कंबन जो थी, इनको सेकंड, ये सेकंड रिसिपिएंट है इस अवार्ड की, जो कि इसरो की साइंटिस्ट रही है। वैसे तो बहुत लोगों को अवार्ड मिला है, पर इसरो की ये सेकंड साइंटिस्ट थी जिनको ये लेजियन डे ऑनर अवार्ड मिला है। आपको ये बताना है कि पहला साइंटिस्ट कौन थे इसरो के जिनको इस अवार्ड से नवाजा गया था, ठीक है। आपके ऑप्शन हैं, पहला ऑप्शन है के सिवन साहब, सेकेंड ऑप्शन है ए एस किरण कुमार साहब, थर्ड ऑप्शन है जी माधवन नायर साहब और फोर्थ ऑप्शन है विक्रम साराभाई साहब। इन चारों में से किस, किन इसरो के साइंटिस्ट को ये अवार्ड ऑलरेडी मिल चुका है, आपको ये बताना है। और आपका सही आंसर है ए एस किरण कुमार को। इनको 2018 में इस अवार्ड से नवाजा गया था, ठीक है। तो हम लोग ने कल देखा था डॉक्टर वी आर ललितांबिका जो कि डिस्टिंग्विश्ड साइंटिस्ट हैं इसरो में, उनको chevalier de Legion de honour का अवार्ड मिला था। She become second ISRO scientist to receive the award, ठीक है। तो previously A S Kiran Kumar former chairman of ISRO receive this award in 2019, sorry 2019 में इनको ये अवार्ड मिला था। किसको? ए एस किरण कुमार को। इस बार किसको मिला है? तो ललितांबिका जी को मिला है, वी आर ललितांबिका जी को, ठीक है। तो एल से ही लेजियन है और एल से ही ललितांबिका है, ठीक है। तो ऐसे याद रखेंगे। और ये याद रखिएगा कि ए एस किरण कुमार को ऑलरेडी ये मिल चुका है, तो which makes Lalithambika second recipient of this prestigious prize, ठीक है साथियों। आशा करते हैं यहाँ पे चीज़ें क्लियर हुई होंगी आपको। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, which of the following international destination is not mentioned in statement as a part of newly approved air routes under Udan initiative? तो उड़ान इनिशिएटिव के अंदर कौन सा एक इंटरनेशनल डेस्टिनेशन नहीं है, आपको ये बताना है, ठीक है। उड़ान तो आपको पता होगा, उड़े देश का आम नागरिक, 2016 में ये स्कीम आई थी, ठीक है। 2016 में स्कीम आई थी, मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन की स्कीम है, जिसके अंतर्गत क्या है, जो आम आदमी है वो भी जो है फ्लाइट से ट्रैवल कर सकेंगे, एयर ट्रैवल जो है अफोर्ड कर सकेंगे, इसके लिए ये आई थी, ठीक है। और क्या किया गया था, नए नए एयरपोर्ट्स खोले गए थे, जो भी नॉन एयरपोर्ट वो थे ग्राउंड से उनको एयरपोर्ट में कन्वर्ट कर दिया गया था, और कई स्टेशंस को जोड़ा गया था, एयरपोर्ट्स को जोड़ा गया था, तो इसी के लिए उड़ान इनिशिएटिव आई थी। तो आपको इसमें बताना है कि इंटरनेशनल डेस्टिनेशन कौन नहीं है उड़ान के नए इनिशिएटिव में, ठीक है। तो आपके ऑप्शन हैं, पहला ऑप्शन है थाईलैंड नहीं है, सेकेंड ऑप्शन है म्यांमार नहीं है, थर्ड ऑप्शन है श्रीलंका नहीं है, या फोर्थ ऑप्शन बांग्लादेश नहीं है। जो नई उड़ान की इनिशिएटिव आई है उसमें से कौन एक इंटरनेशनल डेस्टिनेशन नहीं है, आपको ये बताना है। और इसका सही आंसर है श्रीलंका नहीं है, ठीक है, श्रीलंका नहीं है। देखिए यहाँ पे कुछ बातें लिखी हुई हैं, हम लोग देख लेते हैं। तो recently centre Udan initiative has approved four novel air routes linking north eastern states with international destinations, ठीक है। तो these routes are set to connect Assam to Thailand and Bangladesh, Manipur to Myanmar and Tripura to Bangladesh, ठीक है। तो चार इंटरनेशनल सॉरी तीन इंटरनेशनल डेस्टिनेशंस हैं, कौन कौन सी, सॉरी चार है, कौन कौन सी, बांग्लादेश, म्यांमार और थाईलैंड, ठीक है। सॉरी तीन ही है, तीन, ठीक है, तीन डेस्टिनेशंस है और चार जो है चार स्टेट से कनेक्ट किया जाएगा, ठीक है। असम से थाईलैंड और बांग्लादेश, मणिपुर से म्यांमार और त्रिपुरा से बांग्लादेश, ठीक है। असम से कौन कौन, थाईलैंड और बांग्लादेश, मणिपुर से म्यांमार और त्रिपुरा और त्रिपुरा से बांग्लादेश, ठीक है। तो याद रखिएगा एम टी बी, ठीक है, एम टी बी, ठीक है, एम टी बी याद रखिएगा, ये नए एयर रूट्स हैं, म्यांमार, थाईलैंड, बांग्लादेश, ठीक है, उड़ान के अंदर एम टी बी, ठीक है, एम टी बी याद रखिएगा, म्यांमार, थाईलैंड और बांग्लादेश, ठीक है। म्यांमार, थाईलैंड, बांग्लादेश जो है नए एयर रूट्स जो है अप्रूव किए गए हैं उड़ान इनिशिएटिव के अंदर, ठीक है। और ये किसका पार्ट है? ये इंटरनेशनल उड़ा-, उड़ान का पार्ट है जो कि इंट्रोड्यूस किया गया था 2022 में, which aims to augment socio economic progress by augmenting air connectivity from specific states to international destinations, ठीक है। इंटरनेशनल डेस्टिनेशंस कौन कौन से? असम से कौन कौन से कनेक्ट हो रहे हैं? थाईलैंड और बांग्लादेश, थाईलैंड और बांग्लादेश। म्यांमार से कौन, अ, हो रहे हैं? मणिपुर, ठीक है, मणिपुर। और त्रिपुरा से कौन हो रहे हैं? बांग्लादेश कनेक्ट हो रहे हैं, ठीक है साथियों। आशा करते हैं चीज़ें समझ में आई होंगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों आपके सामने फाइनेंस कमीशन के रोल से रिलेटेड। तो आपको ये बताना है, according to terms of reference what is the finance commission role in evaluating disaster management financing. तो नई टर्म्स ऑफ रेफरेंस के अनुसार फाइनेंस कमीशन का क्या रोल होने वाला है डिजास्टर मैनेजमेंट फाइनेंसिंग से रिलेटेड, आपको ये बताना है, ठीक है। तो अभी हाल ही में देखा होगा, अ, जो है टर्म्स ऑफ रेफरेंस लिए गए हैं फाइनेंस कमीशन से, जो नई, अ, नई रि-, अ, फाइनेंस कमीशन फॉर्म होने वाली है, तो उसके लिए टर्म्स ऑफ रेफरेंस डिसाइड किए गए हैं। तो आपको बताना है उनमें से एक टर्म्स ऑफ रेफरेंस है डिजास्टर मैनेजमेंट फाइनेंसिंग, तो उसमें फाइनेंस कमीशन का रोल क्या होगा आपको ये बताना है, यही आपसे पूछा गया है। आपके ऑप्शंस हैं, पहला ऑप्शन है allocating funds for disaster management initiatives, second option है reviewing current financing structures and making recommendations, third option है determining tax rates for disaster affected regions, और लास्ट ऑप्शन है आपके लिए establishing principles for grant in aid for disaster relief. इन चारों में से फाइनेंस कमीशन का रोल क्या रहेगा डिजास्टर मैनेजमेंट फाइनेंसिंग में। तो साथियों अगर आपको ऑप्शन डी लग रहा है कि ग्रांट इन एड डिसाइड किया जाएगा डिजास्टर रिलीफ के तौर पे, तो बिल्कुल गलत लग रहा है, क्योंकि बी आंसर सही है आपका, which makes, uh, की, which makes the option B right according to Finance Commission's role, which will review current financing structures and will make recommendations accordingly. ठीक है, तो रिसेंटली यूनियन कैबिनेट ने क्या किया है, 16 फाइनेंस कमीशन को फॉर्म करने की बात कही है और उनके ही लिए जो है टर्म्स ऑफ रेफरेंस भी डिसाइड कर दिया गया है। ठीक है, तो डिवीजन ऑफ टैक्स प्रोसीड्स है एक, अ, टर्म्स ऑफ रेफरेंस, ये तो हमेशा ही होता है कि जितना भी टैक्स आया है वो कितना सेंटर और स्टेट का जो मिलके जो पूरा टैक्स आया है उसको किस तरीके से बांटा जाए कि इक्विटेबल एलोकेशन हो टैक्सेस का। ठीक है, नेक्स्ट है terms of reference principle for grant in aid, ठीक है, ग्रांट इन एड का प्रिंसिपल क्या होगा, ठीक है। थर्ड है कि लोकल जो लोकल बॉडीज़ का फंड है, स्टेट फंड है, उनको कैसे एनहांस किया जाए। और लास्ट टर्म्स ऑफ रेफरेंस जो है वो है evaluation of disaster management financing. इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर कमीशन रिव्यू करेगा current financing structures related to disaster management initiatives, ठीक है। तो डिजास्टर मैनेजमेंट इनिशिएटिव्स के अंदर जो भी करंट फाइनेंसिंग स्ट्रक्चर्स हैं उसके उससे रिलेटेड जो है फाइनेंस कमीशन रिकमेंडेशन देगा, ठीक है। This involves examining the funds created under disaster management act 2005 and present suitable recommendations for improvement और ऑल्टरेशंस, ठीक है साथियों। आशा करते हैं चीज़ें समझ में आ गई होंगी। और ये आपको पता ही है कि फाइनेंस कमीशन जो है आर्टिकल 280 के अंदर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के दिया हुआ है, ठीक है, आर्टिकल 280 के अंदर, ठीक है, आर्टिकल 280 के अंदर इसकी बातचीत हुई है, ठीक है साथियों। आशा करते हैं चीज़ें क्लियर हुई होंगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, which organization celebrated its centenary year during 91st General Assembly meeting in Vienna? तो किस ऑर्गेनाइजेशन ने अपना सौ सौ साल कंप्लीट किया है during ninety first General Assembly in Vienna में, ठीक है। तो आपको बताना है किस इंस्टीट्यूशन ने अपने सौ साल कंप्लीट किए हैं अपने फॉर्मेशन के, ठीक है। आपके ऑप्शन हैं, पहला ऑप्शन है यूरोपोल, सेकेंड ऑप्शन है इंटरपोल, थर्ड ऑप्शन है United Nations Office on Drugs and Crime और लास्ट ऑप्शन है नेटो। इन चारों में से किसने अपना सेंटेनरी ईयर सेलिब्रेट किया है हाल ही में ninety first General Assembly meeting Vienna में? तो साथियों इसका सही आंसर है इंटरपोल ने, ठीक है। इंटरपोल बनी थी 1923 में और 2023 में ही उसका जो है 100 साल हो गया है, ठीक है। और इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन जिसको हम लोग इंटरपोल के नाम से जानते हैं, उसका हेडक्वार्टर कहाँ है? उनका उसका हेडक्वार्टर है लियोन फ्रांस में, ठीक है। लियोन फ्रांस में इसका हेडक्वार्टर है और वहीं पे आ, मतलब वहीं पे ये फॉर्म हुई थी 1923 में to help police work together to make world a safer place, ठीक है। यहाँ के यहाँ पे उसके बारे में कुछ बातें लिखी हुई हैं, अगर आपको पढ़ना है तो आप एक बार पढ़ सकते हैं। और इंडिया में जो सीबीआई है वो इंटरपोल के साथ लाइजनिंग करती है, ठीक है। इंटरपोल को अगर कुछ भी काम होता है, कुछ भी संदिग्ध जानकारी होती, संदिग्ध जानकारी पड़ी या जाननी हुई तो वो Central Bureau of Investigation CBI से लाइजन करता है, ठीक है। तो इंटरपोल अपना सौ साल मना रहा है, 1923 में फॉर्म हुआ था। कहाँ पे ये इनका ऑर्गेनाइजेशन है? तो इनकी ऑर्गेनाइजेशन है लियोन फ्रांस में, <clears throat> ठीक है। कहाँ पे है? लियोन फ्रांस में, <clears throat> ठीक है साथियों। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, what is green credit programme? ये बहुत ही न्यूज़ में था तो आपको पता होना चाहिए डेफिनेटली, नहीं पता है तो कोई बात नहीं, अब पता चल जाएगा, ठीक है। What is green credit programme, ठीक है, ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम क्या है आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है an initiative for financial literacy, second option है a programme to promote renewable energy sources, second option third option है an initiative that rewards and incentivizes eco friendly activities, और लास्ट ऑप्शन है a credit rating system for carbon emissions. तो इन चारों में से क्या है ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम, आपको ये बताना है। तो इसका सही आंसर है green credit programme is, uh, in is an initiative that rewards and incentivizes eco friendly activities, ठीक है। तो अभी इंडिया ने लॉन्च किया global green credit initiative G G C I at conference of parties 28, जो कि यूएई में समिट, जो एनुअल क्लाइमेट समिट हो रहा है दुबई में, वहीं पे इंडिया ने लॉन्च किया India global, uh, green credit initiative, ठीक है। ये क्या करेगा, दिस इनिशिएटिव जो ग्लोबल, अ, ग्रीन क्रेडिट इनिशिएटिव है, ये पार्ट होगा ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम का, ठीक है, ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम का। और ग्रीन क्रेडिट प्रोग्राम क्या होगा, ये इनिशिएटिव है जो कि रिवॉर्ड और इंसेंटिवाइज करेगा इको फ्रेंडली एक्टिविटीज़, ठीक है, बाय ऑफरिंग ग्रीन क्रेडिट्स, ठीक है। तो ग्रीन क्रेडिट्स ऑफर किए जाएँगे जब भी कोई ऐसी एक्टिविटी होगी जो कि इको फ्रेंडली होगी, जैसे ट्री प्लांटेशन हो गया या कुछ ऐसी, अ, मशीनरी इन्वॉल्व की गई जिसमें कार्बन एमिशन कम हुए, ठीक है, या कुछ ऐसा किया गया, पोल्यूशन कम किया गया, एमिशन स्टैंडर्ड्स फॉलो किए गए, तो इसकी वजह से जो भी, अ, अ, आपको क्रेडिट्स मिलेंगे इसके चलते उन्हीं को रिवॉर्ड्स और इंसेंटिवाइज किया जाएगा उन्हीं इको फ्रेंडली एक्टिविटीज़ से। यही काम है ग्रीन, अ, क्रेडिट प्रोग्राम का, ठीक है। तो ये क्रेडिट रेटिंग सिस्टम नहीं है कार्बन एमिशंस के लिए, ये एक इनिशिएटिव है जो कि रिवॉर्ड और इंसेंटिवाइज करेगा इको फ्रेंडली एक्टिविटीज़, ठीक है। तो global green credit initiative India ने लॉन्च किया है कहाँ पे, सी ओ पी ट्वेंटी एट में, यू ए ई में, ठीक है। तो आपको ये पता ही होगा, हम लोग ने कल इसके बारे में बात की थी। अगर आपने कल वाला, अ, सॉरी परसों वाला अगर आपने current affairs का वीडियो नहीं देखा है तो उसमें देख लीजिएगा, उसमें इसके बारे में बात की गई है। सी O P twenty eight U A E में जो हो रहा है एनुअल क्लाइमेट समिट, उसके बारे में बात की गई है, ठीक है साथियों। और याद रखिएगा इसका अलग से क्या नाम है, global platform for nature's ecological transformation, ठीक है, जी जी सी आई का नाम यही है, ठीक है। Also referred to as global platform for nature's ecological transformation, it is aligned with principles of green credit programme, ठीक है। तो global green credit initiative India ने लॉन्च किया है, ध्यान रखिएगा। इसका मतलब क्या है, ये इनिशिएटिव जो है रिवॉर्ड करेगा और इंसेंटिवाइज करेगा जितनी भी इको फ्रेंडली एक्टिविटीज़ हैं, ठीक है साथियों। आशा करते हैं यहाँ पे चीज़ें क्लियर हुई होंगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट current अफेयर की ओर। साथियों यहाँ से हम लोग शुरू करेंगे बैंकिंग सेगमेंट के current affairs. तो अगर आप बैंक रिलेटेड प्रिपरेशन नहीं कर रहे हैं तो आप यहाँ से वीडियो को ड्रॉप करके जा सकते हैं, अपना पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे सिर्फ अब, अब इसके आगे जितनी भी छः सात स्लाइड्स हैं उसमें सारी बैंकिंग और फाइनेंस से रिलेटेड current affairs होंगी, जो कि आपके, अ, नॉन बैंकिंग एग्जाम्स में बहुत ही कम पूछे जाते हैं, या यूँ कहिए नहीं पूछे जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप वीडियो ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। बाकी जो भी बैंकिंग प्रिपरेशन कर रहे हैं वो हमारे साथ जुड़े रह सकते हैं, ठीक है। तो आपके लिए, अ, अ, क्वेश्चन है, which of the following partners with, uh, partners with ICICI bank to boost security with advance e surveillance services. तो आईसीआईसीआई बैंक के साथ कितने पार्टनरशिप की है ई सर्वेलेंस सर्विसेज के लिए, आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है प्लैंक, सेकेंड ऑप्शन है नॉइज, थर्ड ऑप्शन है टेड्रो और लास्ट ऑप्शन है आई विस, ठीक है। इन चारों में से किसने आईसीआईसीआई बैंक के साथ पार्टनरशिप की है for advance e surveillance services, ठीक है। तो इसका सही आंसर है साथियों आई वी आई एस, ठीक है, ई विस, ठीक है, कैसे भी पढ़े आई वी आई एस है, ठीक है। तो कैसे याद रखेंगे, आई से आई सी आई सी आई और आई से ही आई वी आई एस, ठीक है, आई वी आई एस। तो इन्होंने पार्टनरशिप की है किसके लिए, सिक्योरिटी को बूस्ट करने के लिए with advance e surveillance services, ठीक है साथियों। आशा करते हैं चीज़ें क्लियर हुई होंगी। अब इसमें ज़्यादा आपको कुछ नहीं याद रखना, बस यही याद रखिएगा कि आई सी आई सी आई बैंक ने ई सर्वेलेंस सर्विसेज को बूस्ट करने के लिए आईविस के साथ पार्टनरशिप की है, ठीक है साथियों। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, which of the following inks pact with Shell for sustainable data centres. तो किस कंपनी ने शेल के साथ साइन किया है एक पैक्ट जिसके अंतर्गत सस्टेनेबल डेटा सेंटर्स जो हैं क्रिएट किए जाएंगे, ठीक है। तो सस्टेनेबल डेटा सेंटर्स को <clears throat> स्टैब्लिश करने के लिए शेल के साथ किस कंपनी ने पार्टनरशिप की है, आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन हैं, पहला ऑप्शन है H C L, second option है T C S, third option है इन्फोसिस और लास्ट ऑप्शन है विप्रो। तो इन चारों में से किसने शेल के साथ सस्टेनेबल डेटा सेंटर्स की स्टैब्लिश करने की बात करी गई है। तो साथियों इसका सही आंसर है इन्फोसिस, ठीक है। इन्फोसिस जो है सेट करेंगे, इन्फोसिस जो है इन्होंने पैक्ट साइन किया है शेल के साथ फॉर सस्टेनेबल डेटा सेंटर्स, ठीक है। Infosys inks pact with Shell for sustainable data centres, ठीक है। तो याद रखेंगे इन्फो शेल जो है वो सस्ता है, ठीक है। इन्फो शेल, ठीक है, शेल का जो इन्फो है वो सस्ता है, ठीक है, सस्ता है, ठीक है। इन्फो जो है, इन्फो सेल जो है, इन्फो सेल जो है वो सस्ता है, ठीक है। इन्फो सेल जो है वो सस्ता है। इन्फो से क्या याद रखेंगे हम लोग, इन्फोसिस, ये ट्रिक है, ध्यान दीजिएगा। इन्फो से याद रखेंगे इन्फोसिस, शेल से क्या याद रखेंगे, शेल कंपनी है, और सस्ता से क्या याद रखेंगे, सस्टेनेबल डेटा सेंटर्स, ठीक है। इन्फो शेल जो है वो सस्ता है, ठीक है साथियों, इन्फो शेल सस्ता है। इन्फो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, इन्फो रिप्रेजेंट कर रहा है इन्फोसिस, शेल क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, शेल रिप्रेजेंट कर रहा है शेल कंपनी, और सस्ता क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, सस्टेनेबल डेटा सेंटर्स। अगर आपसे ये पूछा जाएगा कि शेल के साथ किसने पार्टनरशिप की है, जैसे इस क्वेश्चन में अगर आपसे उल्टा पूछ लिया जाए कि इन्फोसिस के साथ किसने पार्टनरशिप की है, तो आप याद रखेंगे इन्फो सस्ता, इन्फो शेल सस्ता है, तो शेल से याद रखेंगे शेल कंपनी, ठीक है। अगर आपसे पूछ लेगा इन्फोसिस और शेल ने किस चीज़ के लिए पार्टनरशिप की है, तो आपको याद रहेगा इन्फो शेल क्या है, सस्ता है, तो सस्टेनेबल डेटा सेंटर्स, ठीक है साथियों। कहीं से भी किसी भी तरीके से आपसे पूछा जाएगा, आप एकदम हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ अपना क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं। अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, what is the extended deadline for linking SEBI complaint redressal platform with online dispute resolution portal? तो सेबी ने बोला था कि स्कोर्स को, स्कोर्स क्या है, सेबी कंप्लेंट रिड्रेसल प्लेटफॉर्म को जो है लिंक किया जाएगा ऑनलाइन डिस्प्यूट रेजोल्यूशन पोर्टल से। तो ये जो है डेडलाइन कब अब एक्सटेंड कर दी गई है, आपको ये बताना है। आपके ऑप्शंस हैं, पहला ऑप्शन है फर्स्ट जनवरी 2024, सेकेंड ऑप्शन है फर्स्ट अप्रैल 2024, थर्ड ऑप्शन है फर्स्ट जुलाई 2023 और लास्ट ऑप्शन है फोर्थ ऑफ दिसंबर 2023। तो ये जो डेडलाइन है ये कब तक के लिए एक्सटेंड कर दी गई है कि सेबी का जो स्कोर्स प्लेटफॉर्म है वो ऑनलाइन डिस्प्यूट रेजोल्यूशन पोर्टल से जोड़ दिया जाएगा। तो साथियों इसका सही आंसर है फर्स्ट अप्रैल 2024। ठीक है साथियों, तो अब फोर्थ दिसंबर से ये डेट बढ़ा के फर्स्ट अप्रैल 2024 तक कर दी गई है, ध्यान दीजिएगा। ठीक है, अप्रैल फूल बनाएगी, कब करेगी, अप्रैल फूल बना देगी। एक याद करने का एक तरीका है, अप्रैल फूल बन जाएंगे लोग जब उनको पता चलेगा स्कोर और ओडीआर प्लेटफॉर्म जो पोर्टल जो है वो लिंक कर दिया गया है। ठीक है साथियों, तो बस इतनी सी बात आपको याद रखनी है इसमें। फर्स्ट अप्रैल 2024 तक ये जो है लिंकिंग कर दी जाएगी सेबी कंप्लेंट रिड्रेसल प्लेटफॉर्म की और ऑनलाइन डिस्प्यूट पोर्टल की। ठीक है साथियों, आशा करते हैं चीज़ें समझ में आ गई होंगी। और इससे पहले जो डेट थी वो फोर्थ दिसंबर 2023 थी। ठीक है, पर अब इसको बढ़ा के कितनी कर दी गई है, इसको बढ़ा के कर दिया गया है फर्स्ट ऑफ अप्रैल 2024। पहले ये डेट थी फोर्थ दिसंबर 2023, मतलब आज की डेट। ठीक है साथियों, आशा करते हैं चीज़ें समझ में आ गई होंगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, which airport in India is set to become first to introduce computer tomography X-ray machine for pre boarding security checks? तो प्री बोर्डिंग सिक्योरिटी चेक्स के लिए कौन सा एयरपोर्ट यूज़ करेगा computer tomography x-ray test C T X machine? ठीक है, सी टी एक्स मशीन कौन सा एयरपोर्ट यूज़ करेगा प्री बोर्डिंग सिक्योरिटी चेक्स के लिए, आपको ये बताना है। आपके ऑप्शंस हैं, पहला ऑप्शन है Rajiv Gandhi international airport Hyderabad, second option है Kempegowda international airport Bengaluru, third option है छत्रपति शिवाजी महाराज इंटरनेशनल एयरपोर्ट <clears throat> मुंबई और लास्ट ऑप्शन है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट दिल्ली। तो इन चारों में से कौन सा airport C T X machine use करेगा प्री बोर्डिंग सिक्योरिटी चेक्स के लिए, आपको बताना है। तो साथियों इसका सही आंसर है Chhatrapati Shivaji Maharaj, oh sorry Kempegowda international airport Bengaluru जो है सही आंसर है इसका, जो कि प्री बोर्डिंग सिक्योरिटी चेक्स के लिए सी टी एक्स मशीन जिसमें यूज़ की जाएगी। ठीक है, तो ये पहला एयरपोर्ट बनेगा इंडिया में जो कि सी टी एक्स मशीन यूज़ करेगा। ठीक है, केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट बेंगलुरु। ठीक है, प्री बोर्डिंग सिक्योरिटी चेक्स के लिए। ठीक है साथियों, आशा करते हैं चीज़ें समझ में आई गई होंगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, Who topped India's top 200 self-made entrepreneurs of Millennia 2023 list released by First Private and Hurun India? तो फर्स्ट प्राइवेट और हुरून इंडिया की list top 200 self made entrepreneurs of the millennia 2023 में किसने टॉप किया है, कौन नंबर वन स्थान पर रहा है, आपको ये बताना है। आपके ऑप्शन हैं, पहला ऑप्शन है बिन्नी बंसल, सेकेंड ऑप्शन है सचिन बंसल, थर्ड ऑप्शन है राधा कृष्ण शिव किशन दमानी और फोर्थ ऑप्शन है दीपिंदर गोयल। इन चारों में से कौन टॉप किया है top 200 self made entrepreneurs millennia list 2023 जो कि रिलीज़ की गई थी फर्स्ट प्राइवेट और हुरून इंडिया द्वारा। तो इसका सही आंसर है साथियों राधा किशन शिव किशन दमानी साहब जो हैं टॉप किए हैं इस लिस्ट में, ठीक है। राधा कृष्ण शिव किशन दमानी जो है, जो फाउंडर हैं Avenue Supermarts Limited, D Mart जिसको हम लोग जानते हैं, उसमें उसके जो फाउंडर हैं उन्होंने टॉप किया है India top 200 self made entrepreneurs of millennia 2023। तो कैसे याद रखेंगे, जिसके अंदर दम होगा ना वही सेल्फ मेड एंटरप्रेन्योर बनेगा, ठीक है, वही जो है एंटरप्रेन्योर बनेगा, सेल्फ मेड एंटरप्रेन्योर वही बनेगा जिसके अंदर दम होगा। तो दम से याद रखेंगे दमानी, ठीक है, जिसके अंदर दम है वही तो जीतेगा, ठीक है। जैसे आप लोग के अंदर इतना दम है तभी तो आप लोग इतना पढ़ के कॉम्पिटिशन्स दे रहे हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स दे रहे हैं, वरना आप भी कहीं ऐसे ही सेटल हो जाते या अपना नहीं करते, ठीक है। आपके अंदर भी बहुत दम है तभी तो आप इस, इस रेस में आए हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा जिसके अंदर दम है वही एंटरप्रेन्योर बन रहा है। तो top 200 self made entrepreneur of the millennia 2023 में जो है टॉप किए हैं राधा किशन शिव किशन दमानी, ठीक है। सेकंड पे हैं बिन्नी बंसल, फिर हैं सचिन बंसल और लास्ट मतलब थर्ड नंबर पे हैं दीपिंदर गोयल, ठीक है। इनकी एक बार वैल्यूएशन भी देख सकते हैं आप, 2.38 लाख करोड़, ठीक है। और ये लिस्ट किसने जारी की थी, तो फर्स्ट प्राइवेट जो कि प्राइवेट बैंक है H D F C, I D F C bank का और हुरून इंडिया ने, ठीक है। फर्स्ट प्राइवेट और हुरून इंडिया बैंक, हुरून इंडिया ने ये लिस्ट जारी की थी, जिसमें सबसे ज़्यादा दम दिखाते हुए दमानी साहब जो हैं टॉप 200 में लिस्ट पे नंबर वन पे हैं, ठीक है साथियों। आशा करते हैं आपको ये करंट अफेयर की ट्रिक समझ में आ गई होगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, Ujjivan Small Finance Bank Limited has partnered with which global non profit organisation for providing accessible financing solutions for water and sanitation. तो उज्जवल स्मॉल फाइनेंस बैंक ने किस water organisation, global non profit organisation के साथ साइन अप किया है ताकि जो वाटर और सैनिटेशन की फंडिंग एक्सेसिबिलिटी है वो बढ़ाई जा सके, ठीक है। तो आपके ऑप्शंस हैं, अच्छा ये ऑलरेडी दिया हुआ है यहाँ पे, तो याद रखिएगा, ये देखिए एक बार जल्दी जल्दी देख लेते हैं। तो यहाँ पे जो वाटर water dot O R G है, उसके साथ उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक ने water and sanitation related solutions के लिए जो है फंडिंग की बात की है, ठीक है, फाइनेंसिंग सॉल्यूशंस की बात की है related to water and sanitation. किस, किसके साथ किया गया है? Water dot A R O R G के लिए, ठीक है। किसने किया है? उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक ने, ठीक है। तो जल ही जीवन है, याद रखिएगा ना, जल ही जीवन है। जल मतलब होता है वाटर, ठीक है, जल मतलब क्या होता है? वाटर, ठीक है। तो जल ही जीवन है, वाटर क्या है? जीवन है, ठीक है, वाटर क्या है? जीवन है। तो उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक और वाटर डॉट ओ आर जी, ठीक है, वाटर एड नहीं है, ठीक है, ये याद रखिएगा, वाटर एड नहीं है ये, ये वाटर ओ आर जी है, ठीक है, जल ही जीवन है, वाटर ही जीवन है। तो वाटर डॉट ओ आर जी के साथ उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक ने clim water and sanitation related financing solutions की जो है बात करी है, या जो है इस चीज़ के लिए आ, क्या किया है, पार्टनरशिप की है। ठीक है साथियों, आशा करते हैं चीज़ें क्लियर हुई होंगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट करंट अफेयर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, which two entities signed MOU to strengthen integration of e-procurement and e-auction system? तो किन दो एंटिटीज ने साइन किया है एमओयू, जिसके बाद ई प्रोक्योरमेंट और ई ऑक्शन सिस्टम उन लोग का इंटीग्रेट हो जाएगा। आपके ऑप्शंस हैं, पहला ऑप्शन है Federal Bank Limited and State Bank of India, second option है Federal Bank Limited and NCDEX e Market Limited NEML, third option है HDFC Bank and NCDEX e Market Limited, और फोर्थ ऑप्शन है State Bank of India and NCDEX e Market Limited. तो किन दो एंटिटीज़ ने एमओयू साइन किया है ताकि जो भी ई प्रोक्योरमेंट और ई ऑक्शन सिस्टम है आपस में इंटीग्रेट हो जाए। तो इसका सही आंसर है साथियों Federal Bank and NCDEX Market System Limited system ने, ठीक है। तो MOU was signed between Federal Bank Limited and NCDEX Market System Limited to strengthen integration of e procurement and e auction system, ठीक है। तो फेडरल बैंक ने एनसीडीएक्स के साथ क्या किया है, पार्टनरशिप की है, जिससे क्या होगा, इंटीग्रेशन स्मूथ होगा ई प्रोक्योरमेंट और ई ऑक्शन सिस्टम में। ठीक है साथियों, आशा करते हैं चीज़ें समझ में आ गई होंगी। यहाँ पे हमारा ये वीडियो समाप्त होता है, यहाँ पे पूरा सेशन खत्म होता है। आशा करते हैं जो भी कंसेप्ट बताए गए हैं आपको शुरुआत में वो अच्छे लगे होंगे, जो भी बीच बीच में आपके लिए ट्रिक्स बताई गई हैं वो समझ में आई होंगी, और जो भी ओवरऑल आपका एक्सपीरियंस अच्छा रहा होगा। ठीक है साथियों, अगर नहीं अच्छा है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए हम क्या इंप्रूव कर सकते हैं। ठीक है, हम भी आप ही की तरह अभी सीख रहे हैं, समझ रहे हैं। कोई भी त्रुटि हो, कोई भी फ्लॉ हो, आप बिल्कुल कमेंट सेक्शन में बेधड़क होके, निश्चिंत होके एकदम आप बिल्कुल बताने की थोड़ा सा कष्ट करेंगे तो हम भी इम्प्रूव कर पाएंगे। ठीक है, तब तक के लिए साथियों आप लोग खूब अच्छे से पढ़ते रहिएगा। हम लोग कल मिलेंगे नए current affairs के सेशन के साथ। तब तक के लिए साथियों जय हिंद, जय भारत।